सब्सक्राइब करना है लार्ज मतलब क्या होता है बड़ा नंबर जो सबसे बड़ा नंबर होता है जैसे अगर हम बात करें आपको पता ना वन डिजिट नंबर होता है तो जो वन डिजिट नंबर होता है वन डिजिट नंबर जिसमें सिर्फ क्या होता है वन डिजिट होता है कैसे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 के बाद तो 10 10 में तो टू डिजिट हो गई न तो वन डिजिट नंबर क्या होता ह जीरो से लेके 9 तत तो इन में जो सबसे बड़ा लार्ज नमबर होता है वो क्या होता है 9 क्या नमबर सबसे बड़ा लार्ज नमबर क्या होता है 9 तो यानि कि अगर आपको बनाना है 1 डिजिट का लार्जस नमबर वन डिजिट का लार्जस नंबर क्या बनेगा आपके पास? 9 अगर आपको 2 डिजिट का लार्ज नंबर बनाना है कि 2 डिजिट का लार्जस नंबर तो क्या बनेगा? 99 अगर आपको 3 डिजिट का लार्ज नंबर बनाना है तो three digit का large number क्या बनेगा नाइन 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 अगर four digit का large number बनाना है तो क्या बनेगा नाइन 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 यानी कि अगर हम बात करें 1 digit का largest number होता है 9, 2 digit का largest number होता है 99, 3 digit का 999, और 4 digit का largest number क्या होता है 9999, अगर आपको 5 digit का largest number बनाना है तो कितने 9s लगेंगे 5? आप क्या बन जाएगा 1, 10, 100, 1000, 10,000 यानि 99,999 क्या होगा आपके पास 5 digit का largest number बन जाएगा ठीक है अच्छा आप उसके बाद हमें को topic करते हैं बेटा अब आपको पता देखो अगर हम counting लिखते हैं तो 9 के बाद 9 में अगर 1 को plus करोगे तो क्या बन जाता है 10 99 के बाद क्या आता है 100 अगर मैं बात करू 999 के बाद क्या आ जाएगा 1000 अगर मैं बात करू अगर आप 9999 के बाद क्या आ जाएगा आपके पास 10,000 और ऐसे ही 9, 9, 9, 9, 5 times 9 के बाद कितना जाएगा 1, 2, 3, 4, 5, 6 यानि कि अगर 9 के बाद next number क्या होता है 10 ये है greatest number 1 digit का और ये क्या है ये next digit का क्या बन जाता है smallest number ये क्या बन जाया ये smallest number 2 digit का है ये greatest number है 2 digit का ये क्या बन गया smallest number 3 digit का ये greatest number है 4 digit का समझ आया कि हमारे पास कैसे चलते हैं कि अगर हम one digit के greatest number में one plus करतेंगे तो two digit का हमारे पास smallest number मिल जाएगा देखें इसी topic थे हम लोग आपके लोग में discuss करते हैं one more than nine is ten that is nine plus one is equal to ten 99 is hundred 999 plus one thousand and 9999 plus one ten thousand and nine thousand 99,991 में one plus करेंगे तो इतना बन जाएगा आपके पास one lakh तो the number digits the number next to largest digit is the smallest two digit number यह largest number था और यह क्या बन जाएगा smallest two digit का number बन जाएगा आपको मैंने पताई दिया चीक है अब हम इसको पढ़ते कैसे हैं मेटा चैसे क्या है ten thousand इसको हम क्या read करेंगे ten thousand, ten thousand one, ten thousand two, ten thousand nine, ten thousand ten, ten thousand eleven फिर वैसे ही चलता रहते है फिर देखे ten thousand ninety nine, ten thousand one hundred, ten thousand one hundred one फिर ten thousand nine hundred ninety nine, then eleven thousand, eleven thousand one अब यह क्या बन गया nineteen thousand nine hundred ninety nine फिर क्या जाएगा twenty thousand, twenty thousand one फिर ninety thousand nine hundred ninety eight फिर ninety thousand nine hundred ninety nine and this will be one lakh समझाए आप सबको चीक है counting तो आप सबको आती है one lakh तक तो यह हमने counting सीखी अब भी देखते हैं आप आप आपने इसमेक साइज में करना कैसे ही का फिर्स्ट है you have to write in the words write in the words words में आपको लिखना है जैसे आपके पास है one eight two four five चीक है अब आपने इसको देखे हैं आप हम यह से कुछते हैं यह क्या है one ten hundred thousand ten thousand तो यह आपके बस क्या बन गया eighteen thousand two hundred forty five चीक है आप हम लिए ऐसे ही यह क्या है forty five thousand two hundred eighty one this is seventeen thousand four hundred fifty eight now eighty thousand one twenty thousand five hundred one thirty thousand four तो आपने इसके number names लिखने आते हैं ना सबको number names लिखने हाप लोग पहले भी लिखते हो very good आप सबने यह सम करना है फिर है second sum write the numerals numerals अब आपके पास लिखना हुआ है six thousand five hundred eighty आपको पता है फिर इसको कैसे लिख सकते है eighty है तो पहले eighty में zero आएगा eighty फिर क्या हो गया five thousand और six thousand तो क्या बन जाएगा six thousand five hundred eighty तो आपने first or second sum आपने ऐसे करना है चीक है तो आज का आपका home work है यह बिटा आपने क्या करना है सिर्फ first or second sum को complete करना है okay बिटा बाए आपने क्या है